उम्शान्ती मुरुली का तारिक है 15-10-2019 मीटे बच्चे सत्कुरू की पहली पहली श्रीमत है देही अभिमानी बनो देह अभिमान चोड़ दो प्रश्ण इस समय तुम बच्चे कोई भी इच्चा वाँ चाहना नहीं रख सकते हो क्यों उत्तर क्यूंकि तुमस वान प्रस्ती हो तुम जानते हो इन आंकों से जो कुछ देखते हो वाँ विनाश होना है अब तुमें कुछ भी नहीं चाहिए बिलकुल बेगर बनना है अगर ऐसी कोई उन्च चीज पहनेंगे तो खींचेगी फिर देह अभिमान में फस्ते रहेंगे इसमें ही मेहनत हैं जब मेहनत कर पूरे देही अभिमानी बनो तब विश्प की बादशाही मिलेगी ओम शांती यां 15 मिनिट वां आदा गंट बच्चे बैटे बाबा भी 15 मिनिट बिटाते की अपने को आत्मा समझ बाप को याद करू यां शिक्षा येक ही बार मिलती है फिर कभी नहीं मिलेगी सत्युग में ऐसे नहीं कहेंगे की आत्म अभिमानी हो बैटो यां येक ही सत्कुरू कहते हैं उनके लिए कहा जाता है येक सत्कुरू तारे बाकी सब दुबोये यहां बाप तुमको देही अभिमानी बनाते हैं कुद भी देही है ना समझाने के लिए कहते हैं मैं तुम सबी आत्माउं का बाप हूँ उनको तो देही बन बाप को याद नहीं करना है याद भी वही करेंगे जो आदि सनातन देवी देवता दर्म के बाती होंगे बाती तो बहुत होते हैं ना नंबरवार पुरुशार्ट अनुसार याँ बात बड़ी समझने और समझाने की है परंपिता परमात्मा तुम सबका बाप भी है और फिर नालेशफुल भी है आत्मा में ही नालेश रहती है ना तुमारी आत्मा संसकार ले जाती है बाप में तो पहले से ही संस्कार है वाँ बाप है या तो सब मानते भी है फिर दूसरी उसमें कोबी है जो उसमें वरिजनल नालेज है बीजरूप है जैसे बाप तुमको बैट समझाते हैं तुमको फिर अउरों को समझाना है बाप मनिश्य सुर्ष्टी का बीज रूप है फिर वाँ सत्य है, चैतन्य है, नालिश्फुल है उनको इस सारे जाड की नालिज है और कोई को भी इस जाड की नालिज है नहीं इनका बीज है बाप जिसको परमपिता परमात्मा कहा जाता है जैसे आम का जाड है तो उनका क्रियेटर बीज को कहेंगे न वाँ जैसे बाप हो गया परन्तु वाँ जड है अगर चैतन्य होता तो उनको मालूम रहता न मेरे से जाड सारा कैसे निकलता है परन्तु वाँ जड है उसका बीज नीचे बोया जाता है या तो है चैतन्य बीजरूप या उपर रहते हैं या भी मास्टर बीजरूप तुम बन रहे हो बाप से तुमको नालिज मिलती है वाँ है उन्च ते उन्च पद भी तुम उन्च पाते हो स्वर्ग में भी उन्च पद चाहिए न या मनिश नहीं समझते हैं स्वर्ग में देवी देवताओं की राज्यदानी में राजा, राणी, प्रजा, गरीब, सहुकार, आदी या सब कैसे बने होंगे अभी तुम जानते हो आदी सनातन देवी देवता दर्म की स्तापना कैसे हो रही है कौन करते हैं बगवान, बाप फिर कहते हैं बच्चे, जो कुछ होता है ड्रामा के प्लान अनुसार, सब ड्रामा के वश है, बापी कहते हैं मैं ड्रामा के वश हूँ, मेरे को भी पार्ट मिला हुआ है, वही पार्ट बजाता, वह है सुप्रीम आत्मा, उनको सुप्रीम फादर कहा जाता है, और तो सबको कहा जाता है, ब्रदर्स, और कोई को फादर, टीचर, गुरु नहीं कहा जाता है, वहां सबका सुप्रीम बापी है, टीचर भी है, सत्गुरु भी है, या बाते बूलनी नहीं चाहिए, परन्तु बच्चे बूल जाते, क्योंकि नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार, राज्यदानी स्तापन हो रही है, हर एक जैसे पुर्शार्थ करते, वहां जट स्तूल मे भी मालूम पढ़ जाता है, या बाप को याद करते हैं, वहां नहीं, देही अभिमानी बने हैं, वहां नहीं, या नालेज में तीका है, एक्सिडेंट से समझा जाता है, बाप कोई को कुछ डाइरेक्ट कहते नहीं, फंक ना हो जाए, अफसोस में ना पढ़ जाए कि, या बाबा ने क्या कहा, और सब क्या कहेंगे, बाबा बतला सकते हैं कि, फलाने फलाने कैसी सर्विस करते हैं, सारा सर्विस पर मदार है, बाप पी आकर सर्विस करते हैं, बच्चों को ही बाप को याद करना है, याद की सबजेक्ट ही डिफिकल्ट है, बाप योग और नालिश सिखाते हैं नालिश तो बहुत सहज है बाकी याद में ही फेल होते हैं देह अभिमान आ जाता है फिर याँ चाहिए याँ अच्ची चीज चाहिए ऐसे ऐसे क्यालात आते हैं बाप कहते हैं यहां तो तुम वनवास में होना तुमको तो अब वानप्रस्त में जाना है फिर कोई भी ऐसी चीज नहीं पहन सकते हैं तुम वनवास में होना अगर ऐसी कोई दुनियावी चीज होगी तो कीन्चेगी शरीर भी कीन्चेगा गडी गडी देह अभिमान में ले आते हैं इसमें है मेहनत मेहनत बिगर विश्प की बादशाही तोड़े ही मिल सकते हैं मेहनत भी नंबरवार पुरशार तनुसार कल्प कल्प करते आये हो करते रहते हो रिजल्ट प्रतिक्ष होती जाएगी स्कूल में भी नंबरवार ट्रांसपर होते हैं टीचर समझ जाते हैं फलाने ने अच्छी मेहनत की हैं इनको पढ़ाने का शवक है फीलिंग आती हैं इसमें तो ये क्लास से ट्रांसपर हो दूसरे में फिर तीसरे में आ जाते हैं यहां तो ये कही बार पढ़ना ही आगे जग जितना तुम नजदीक आते जाएंगे उतना सब मालूम पढ़ता जाएगा यहां बहुत मेहनत करनी जरूर उन्चपद पाएंगे यहां तो जानते कोई राजारानी बनते कोई क्या बनते प्रजाबी तो बहुत बनती सारा एक्टिविटी से मालूम पढ़ता है यह देह अभिमान में कितना रहते हैं इनका कितना लव है बाप से बाप के साथ ही लव चाहिए न बाई बाई का ने बाईयों के लव से कुछ मिलता नहीं वर्सा सबको एक बाप से मिलना है बाप कहते हैं बच्चे अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो तो तुमारे पाप कट जाए मूल बात ही यह याद से ताकत आयेगी दिन प्रति दिन बैटरी बरती जाएगी क्यूंकि ग्ञान की दारणा होती जाती है न तीर लगता जाता है दिन प्रति दिन तुमारी उन्नती नंबरवार पुरिशार अनुसार होती है या एक ही बाप टीचर सत्कुरू है जो देही अभिमानी बनने की शिक्षा देते है और कोई दे ना सके और तो सब है देह अभिमानी आत्म अभिमानी की नालिज कोई को मिलती ही नहीं कोई मनिश, बाप, टीचर, गुरू हो ना सकी हर एक अपना अपना पार्ट बज़ा रहे है तुम साक्षी हो देखते हो सारा नाटक तुमको साक्षी हो देखना है एक्ट भी करना है बाप, क्रियेटर, डैरेक्टर, एक्टर है शुबाबा आकर एक्ट करते हैं सबका बाप है ना बच्चे अत्वा बच्चियां सबको आकर वर्सा देते हैं एक बाप है, बाकी सब है आत्माई बाई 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 हैं वर्सा एक बाप से ही मिलता है इस दुनिया की तो कोई चीज बुद्धी में याद नहीं आती है बाप कहते हैं जो कुछ देखते हो यां सब विनाशी हैं अभी तो तुमको गर जाना हैं वो लोग ब्रम्म को याद करते हैं गोयां, गर को याद करते हैं समझते हैं ब्रम्म में लीन हो जाएंगे इसको कह जाता है अग्णान मनिश, मुक्ती जीवन मुक्ती के लिए जो कुछ कहते हैं वा रांग जो कुछ युक्ती रचते हैं सब हैं रांग येक ही बाप बतलाते हैं, बाप कहते हैं, हम तुमको राजाओं का राजा बनाता हूं, ड्रामा प्लैन अनुसार, कई कहते हैं, हमारी बुद्धी में नहीं बैठता, बाबा हमारा, मुख कोलो, कृपा करो, बाप कहते हैं, इसमें बाप को तो, कुछ करने की बात ही नहीं है, मुख के बात हैं, तुमको डिरेक्शन पर चलना है, बाप का है, राइट डिरेक्शन मिलता है, बाकि सब मनश्यों के हैं रांग डिरेक्शन, क्यूंकि सब में पांच विकार है न, नीचे ही उतरते उतरते, रौंग बनते जाते हैं, क्या क्या रिद्धी सिद्धी आधी करते रहते हैं, उनमें सुक नई हैं, तुम जानते हों या शब, अल्प काल के सुक हैं। उनको कह जाता है, कागविष्टा समान सुक, सीडी के चित्र पर बहुत अच्ची रीती समझाना है, और जाड़ पर भी समझाना है, कोई भी दर्म वाले को तुम दिका सकते हो, हमारा दर्म बाप स्तापन करते हैं, तुमारा दर्म स्तापन करने वाला फलाने फलाने समय पर आता है, क्रैस्ट फलाने टाइम आएगा, जो अउर अउर दर्म में कनुवर्ट हो गये, उनों को या दर्म ही अच्चा लगेगा, फट निकल आएंगे, बाकी कोई को अच्चा नहीं लगेगा, तो वा पुर्शार्त ही कैसे करेंगे, मनिश, मनिश्यों को फासी पर चड़ाते हैं, तुमको तो एक बाप की ही याद में रहना है, या बड़ी मीटी फासी है, आत्मा की बुद्धी का योग है, बाप की तरफ है, आत्मा को कह जाता है, बाप को याद करो, या याद की फासी है, फादर तो उपर रहते हैं न, तुम जानते हो, हम आत्मा है, हमको बाप को ही याद करना है, या शरीर तो यहां ही चोड़ देना है, तुमको यह सारा घ्णान है, तुम यहां बैट क्या करते हो, वानी से परे जाने के लिए, पुरिशार्थ करते हो, बाप कहते है, सबको मेरे पास आना ही, तो, कालों का काल हो गया न, वान काल तो येक को ले जाते है, वान भी काल कोई है नहीं, जो ले जाता, या तो ड्रामा में सब नून है, आत्मा आपे ही समय पर चली जाती है, या बाप तो सब आत्माओं को ले जाते हैं, तो अब तुम सबका बुद्धियोग है, अपने गर जाने के लिए, शरीर चोड़ने को मरना कह जाता है, शरीर कतम हो गया, आत्मा चली गई, बाप को बुलाते भी इसलिए है कि, बाबा आकर हमको इस रुष्टी से ले जाओ, यहां हमको रहना नई है, ड्रामा के प्लान अनुसार, अब वापिस जाना है, कहते, बाबा, यहां अपार सुक है, अब यहां रहना नई है, यहां बहुत चीची दुनिया है, मरना भी जरूर है, सबकी वानप्रस्त अवस्ता है, अभी वानी से परे जाना है, तुमको कोई काल नहीं काएगा, तुम कुशी से जाते हो, शास्त्र आदी, जो भी है, वहां सब बक्ती मार्ग के हैं, वहां फिर भी होंगे, ड्रामा की यहां बड़ी वंडर्फुल बात है, यहां टेप, यहां गड़ी, जो कुछ इस समय देखते हो, वहां सब फिर होगा, इसमें मूझने की कोई बात ही नहीं है, वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्रफी, रिपीट का अर्थ ही है, हुबहु रिपीट, अभी तुम जानते हो, हम फिर से सो देवी देवता बन रहे, वही फिर बनेंगे, इसमें जरा भी फरक नहीं पड़ सकता है, यहां सब समझने की बाते हैं, तुम जानते हो, वहां बेहत का बाप भी है, पीचर सत्गुरु भी है, ऐसा कोई मनिश्य हो ना सकी, उनको तुम बाबा कहते हो, प्रजापिता ब्रह्मा कहते हो, यहां भी कहते हो, मेरे से तुमको, वर्सा नहीं मिलेगा, बापु गांधी ची भी, प्रजापिता नहीं है, बापु गांधी ची को भी, प्रजापिता नहीं कहेंगे, बाप कहते हैं, इन बातों में तुम मूँचों मत, बोलो, हम ब्रह्मा को बगवान, वहां देवता आदी कहते ही नहीं हैं, बाप ने बताया है, बहुत जन्मों के अन्त में, वानप्रस्त अवस्ता में, मैं इनमें प्रवेश करता हूं, सारे विश्व को पावन बनाने के लिए, जाड में भी दिखाओ, देखो, एकदम पिचाडी में कड़ा है, अब तो सब तमों प्रदान, जड़डी बूत अवस्ता में है न, या भी तमों प्रदान में कड़े हूं, वही पिच्चर्स है, इसमें बाप प्रवेश कर, इनका नाम ब्रम्मा रखते हैं, नहीं तो, तुम बताव, ब्रम्मा का नाम कहां से आया, या है पतित, वा है पावन, वाँ पावन देवता ही, फिर 84 जनम ले पतित मनश्य बनते है, या मनश्य से देवता बनने वाला है, मनश्य को देवता बनाना, या बापका ही काम है, यहां सब बड़ी वंडर्फुल समझने की बाते हों, यहां वां बनते हैं सेकेंड में, फिर वां 84 जनम ले यहां बनते हैं, इसमें बाप प्रवेशकर बैट पढ़ाते हैं, तुम भी पढ़ते हों, इनका भी गराना है ना, लक्ष्मी नारायन रादे कृष्ण के मंदिर भी है, परन्तु यहां किसी को भी पता नहीं, रादे कृष्ण पहले, प्रिंस प्रिंसे जहें, जो फिर लक्ष्मी नारायन बनते हैं, यहां बेगगर टू प्रिंस बनेंगे, प्रिंसों बेगगर बनते हैं, कितनी सहज बात है, 84 जन्मों की कहानी इन दोनों चित्रों में है या वहां बनते है युगल है इसी लिए चार बुझा देते है प्रवुरुत्ती मार्ग है न एक सत्कुरु ही तुमें पार ले जाते है बाप कितना अच्छी रीती समझाते है फिर दैवी गुण भी चाहिए स्त्री के लिए पती से पूचो वा श्त्री से पती के लिए पूचो तो जट बताएगी इन में या कामिया है इस बात में या तंग करते है या तो कहेंगे हम दोनों टीक चलते है कोई किसी को तंग नहीं करते हैं दोनों, एक-दो के मदद का है, साती होकर चलते हैं, कोई एक-दो को गिराने की कोशिश करते हैं बाब कहते हैं इसमें स्वबाव को अच्छी रिती बद़ना पड़ता है, वां सब है असुरी स्वबाव, देवतावं का होता ही है, दैवी स्वबाव याँ सब तुम जानते हो, असुरों और देवतावं की युद्ध लगी नई है पुरानी दुनिया और नई दुनिया आपस में मिल कैसे सकते हैं बाप कहते हैं फास्ट बाते जो होकर गई उनको बैट लिखा है उनको कहानिया कहेंगे क्यूंहार आदी सब यहां के हैं द्वापर से लेकर मानते हैं सत्युब में नई मनाये जाते द्वापर से, यह त्यूआर मनाते रहते हैं, यह सब बुद्धी से समझने की बाते हैं, देह अभिमान के कारण बच्चे, बहुत पाइंट्स बूल जाते हैं, नालिश तो सहच हैं, साथ रोज में सारी नालिश दारण हो सकते हैं, पहले अटेंशन चाहिए, यात की यात्रा पर अच्छा, मेटे मेटे सिखिलदे, बच्चों प्रति, मात्पिता बाप दादा का, याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को, याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नम नमस्ते नमस्ते दारणा के लिए मुख्य सारी फर्स्ट पाइंट इस बेहद नाटक में एक्ट करते हुए सारे नाटक को साक्षी होकर देखना है इसमें मूँचना नहीं है इस दुनिया की कोई भी चीज देखते हुए बुद्धी में याद ना आये सेकेंड पाइंट अपने असुरी स्वबाव को बदल दैवी स्वबाव दारण करना है एक दोका मददकार होकर चलना है किसी को तंग नहीं करना है वरदान दिल में एक दिलाराम को समा कर एक से सर्व संबंदों की अनुबूती करने वाले संतुष्ट आत्मा बव नालेश को समाने का स्थान दिमाग है लेकिन माश को समाने का स्थान दिल है कोई कोई आशिक दिमाग जादा चलाते है लेकिन बाप दादा सच्ची दिल वालों पर राजी है इसी लिए दिल का अनुबव दिल जाने दिलाराम जाने जो दिल से सेवा करते वा याद करते उने मेहनत कम और संतुष्टता जादा मिलती है दिल वाले सदा संतुष्टता के गीत गाते है उने समय प्रमान एक से सर्व संबंधों की अनुबूती होती है श्लोगन अम्रुत्वेले प्लैन बुद्धी होकर बैटोतु सेवा की नई विदिया तच्छ होगी अच्छा ओम शान्ती